अस्सलाम वालेकुम। मेरे घर में बनने वाले Aloo Palak Ki Sabji की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ही आसान होता है इसे बनाना और टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब होता है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनता है। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं कढ़ाई लेकर उसे गर्म कर ली हूँ। इसमें डाल ली हूँ दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तो आप जो भी तेल खाते हैं वो ले सकते हैं। तेल के गर्म होने के बाद इसमें डालूंगी दो सूखी लाल मिर्च, इसे तोड़ ली हूँ इस तरह से। आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दूँगी और हल्का सा इसे भुनने के बाद इसमें डाले हूँ एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे इसमें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो लहसुन को बारीक काट ली थी मैं। हल्का सा भुनेंगे चलाते हुए लहसुन को। और इसको भुनने के बाद इसमें डाली हूँ एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसे मैं बारीक काट ली हूँ। और साथ में ले ली हूँ चार से पाँच हरा मिर्च। तो मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। तो इसे चलाते हुए भून लेंगे हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। प्याज हमारा अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं डालूंगी इसमें टमाटर। बहुत लोग पालक में टमाटर डालना पसंद नहीं करते हैं, तो आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। मैं एक टमाटर लेकर उसे बारीक काट के डाल दी हूँ। आधा छोटा चम्मच डालूंगी बारीक कटा हुआ अदरक। अदरक डालने से ना बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, तो अगर आपको अदरक पसंद है तो आप ज़रूर डालिएगा थोड़ा सा। और अब मैं दो आलू ले ली हूँ, इसे छिलकर इस तरह से छोटा छोटा काट ली हूँ। इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अच्छे से चला ली हूँ। और अब मैं डाल दूँगी इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालूंगी। ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो तीखा हो जाएगा। आधा छोटा चम्मच नमक डाली हूँ। नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि पालक में हर सब्ज़ी से कम नमक लगता है। अच्छे से मिला लूँगी इसे और ढककर पकाएंगे मीडियम आंच पर दो से तीन मिनट तक। तो इधर ढककर पका ली हूँ, बीच बीच में चला ली थी और टमाटर अच्छे से गल गया है। अब मैं इसमें पालक डालूंगी। तो मैं एक बंडल बड़ा सा पालक लेकर उसे साफ़ कर ली थी और उसे अच्छे से धोने के बाद उसे बारीक काट ली हूँ इस तरह से। तो हाफ के जी के करीब में था ये सारा पालक डाल दी हूँ। अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसके बाद हम इसे ढककर पकाएंगे। इसमें हमें बिल्कुल भी पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पालक तो हमारा ढेर सारा पानी छोड़ता है और उसमें हमारा आलू भी गल जाएगा और पालक भी। तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर दी हूँ, ढक दी हूँ इसको और ढककर पकाऊंगी। और यहाँ पे देखिए कितना सारा पानी छोड़ दिया है। तो एक बार चला लूँगी और ढककर फिर से इसे हम पका लेंगे जब तक कि ये पूरा पानी ड्राई नहीं हो जाता और आलू भी हमारा गल जाना चाहिए अच्छे से। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक दी हूँ इसे। और ये पक रहा है तब तक मैं दूसरे चूल्हे पे रोटी भी बना रही हूँ ताकि गर्मा गर्म रोटी के साथ इसे सर्व कर सकें। तो इधर रोटी भी हमारा तैयार हो रहा है और उधर हमारी सब्जी बन रही है।
और चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, बीच बीच में मैं चला ली थी इसे और बढ़िया सा हमारा सब्जी बनके तैयार हो चुका है। आलू को भी दिखा देती हूँ, ये देखिए गल गया है और मज़ेदार सा Aloo Palak Ki Sabji बनके तैयार है। इसे मैं सर्व कर लूँगी। और ऐसा नहीं है कि आप इसे सिर्फ रोटी के साथ ही सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ सर्व करें, पराठे के साथ सर्व करें या फिर गर्मा गर्म चावल के साथ। गर्मा गर्म चावल के साथ भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो निकाली हूँ मैं, आप इसे बनाकर लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनके तैयार होता है ये। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।